नमस्कार, मैं doctor Navdeep Singh Bains, associate professor, PG department of botany, government Dungar college Bikaner. इस प्रेजेंटेशन में मैं आपको रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण टेक्निकल टर्म्स या तक, हालांकि पिछले जो प्रेजेंटेशन थे उसमें मैंने आपको प्लाज्मिड्स और कॉस्मिड्स, रिट्रोपोजोन, ट्रांसपोजोन्स उनके बारे में मैंने बताया था, वेक्टर्स के बारे में मैंने बताया था, आ, लेकिन रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी को समझने के लिए आ, हमें इसकी कुछ और तकनीकी जानकारी या तकनीकी शब्दों की बहुत अच्छे से जानकारी हमारे को होनी चाहिए कि वास्तव में यह है क्या, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसी का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है। अब देखिए, जैसे पिछले तीस सालों के अंदर जो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिम्स हैं उनके डीएनए में हेरफेर करने के लिए कई उपयोगी तकनीकों का विकास हुआ है और इन टेक्निक्स की सहायता से एक डीएनए के अणु को एक वांछित स्थान पर तोड़कर, मतलब अपने इच्छित स्थान पर तोड़कर उसके एक विशेष खंड को अलग कर सकते हैं, डीएनए के टुकड़े कर सकते हैं और इस इन टुकड़ों को किसी अन्य डीएनए मॉलिक्यूल के जहां हम उसको जोड़ना चाहते हैं वहां पर हम इसको जोड़ दें तो इस प्रकार जो एक मिक्स जो डीएनए बन जाएगा, दो डीएनए से मिलकर के जो एक डीएनए बन रहा है, खंड जो दूसरे जोड़ने से बन गया नया डीएनए, इसी को हम रिकॉम्बिनेंट कहते हैं। मतलब एक डीएनए का टुकड़ा दूसरे डीएनए में जोड़ना तो वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहलाता है। और ये इसको किस तरह से ये सारी प्रक्रिया को किया जाता है, इसी तकनीक को रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी या जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं। हालांकि इसको पढ़ने से पहले थोड़ा सा, हालांकि मैं बता चुका हूं आपको कि कुछ महत्वपूर्ण खोजें इस तकनीक के विकास में बहुत अपना इम्पोर्टेंस रखती हैं। जैसे सबसे पहले वाटसन क्रिक ने जो डीएनए का उन्नीस सौ तिरपन के अंदर जो इसने डबल हेलिकल स्पाइरल स्ट्रक्चर की खोज की थी, वो उसने ही इस डीएनए टेक्नोलॉजी की एक आधारशिला रखी है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की। और उन्नीस सौ इकसठ में निरनबर्ग और मेथाई ने जेनेटिक कोड की खोज की, इसका भी मैं प्रेजेंटेशन बता चुका हूँ। डीएनए का भी प्रेजेंटेशन पहले आपको यूट्यूब पर अवेलेबल है। इसके अलावा हरगोविंद खुराना जो हमारे भारतीय वैज्ञानिक थे, इन्होंने उन्नीस सौ सत्तर में जो है जीन का, आर्टिफिशियल जीन का सफलतापूर्वक इन्होंने प्रयोगशाला के अंदर संश्लेषण किया था, सिंथेसिस किया था।
और 1978 में हैमिल्टन स्मिथ जो है, इन्होंने सबसे पहले रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की खोज करके और डीएनए अणु की काट छांट का मार्ग प्रशस्त किया। मतलब इन्होंने उस एंजाइम की खोज की जिसकी सहायता से हम डीएनए को काट छांट कर सकते हैं जिसकी, तो इन एंजाइम्स को हम कहते हैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम। और ये हैमिल्टन स्मिथ जो है, इनके साथ और भी वैज्ञानिक थे, अकेले हैमिल्टन स्मिथ नहीं थे। इसमें आर्बर का भी नाम आता है, नाथन्स का भी नाम आता है। तो ये सभी वैज्ञानिकों ने मिलकर के ही इसका जो है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की खोज की और रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का मार्ग प्रशस्त किया। और इसके लिए इनको 1978 में इनको जो है कार्यिकी, इसमें जीन की कार्यिकी और चिकित्सा में इनको नोबेल प्राइज भी इसमें मिला था। अब देखिए डीएनए, सबसे पहले डीएनए क्या है, ये हालांकि बहुत प्राइमरी लेवल की बात है, आपको बहुत अच्छे से पहले करवाया जा चुका है इसमें प्रेजेंटेशन में, फिर भी इसके लिए मैं आपको ये बता देता हूँ कि सेल के न्यूक्लियस के अंदर जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड से बनी वो श्रृंखला है, जो आ, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की जितनी भी अनुवांशिक और उपापचयिक क्रियाएं जो है उनकी, मतलब हेरिडिटरी है या मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है, उसको नियंत्रित करता है, वही डीएनए है। सारी एक्चुअल में डीएनए ही है जो एक निश्चित प्रोटीन का निर्माण करके हमारी सभी क्रियाओं पर नियंत्रण कर लेता है। क्योंकि देखो हमारी ज़्यादातर जो क्रियाएं हैं वो एंजाइम्स के द्वारा गवर्न होती हैं, एंजाइम्स ही उन क्रियाओं को करते हैं और ये एंजाइम्स प्रोटीन्स के बने होते हैं जनरली, और इसीलिए इनका निर्माण जो है वो डीएनए के द्वारा ही निर्धारित होता है। इसलिए डीएनए या केंद्रक को कहते हैं कि ये कोशिका का कंट्रोलिंग सेंटर है, कंट्रोल करता है सारी चीजों को। और रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि किसी भी जीव के जो मूल डीएनए है, इस मूल डीएनए में विदेशी डीएनए को जोड़ने पर जो डीएनए, जो परिवर्तित डीएनए जो प्राप्त होता है उसी को रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहते हैं। मतलब कोई भी एक जो ओरिजिनल डीएनए है उसमें काट छांट करके किसी दूसरे डीएनए को उसके अंदर इनकॉर्पोरेट कर दें तो ये जो नया डीएनए बनेगा जिसमें दोनों तरह के डीएनए है, जिसमें ओरिजिनल भी है और उसके अंदर फॉरेन डीएनए की भी उसके अंदर मौजूद है, तो वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहलाएगा। <coughs> अब इसी में देखिए रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या है, जैसे कि मैंने पहले बताया था कि ये जो काट छांट है डीएनए के अंदर, ये इस टेक्नोलॉजी के अंदर का थी इसको रखा गया है, इसी को डीएनए रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी कहते हैं कि किसी भी जीव के डीएनए में हेर फेर करने के लिए जो भी आवश्यक प्रभावी प्रोसेस है, जो भी आवश्यक प्रभावी जरूरतें हैं या प्रोसेस है, उसी को रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रौद्योगिकी कहते हैं। मतलब जो जो भी इसके अंदर जरूरत पड़ेगी जिस भी चीज की, वो इस डीएनए को तोड़फोड़ करने के लिए उसी को डीएनए रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी कहते हैं। और जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर क्या होता है कि जीनों के हेरफेर द्वारा किसी भी जीव की आनुवंशिकता में जो उपयोगी परिवर्तन करना है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग के तहत आएगा। डीएनए में तोड़फोड़ जो है वो तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है, और उस तोड़फोड़ के द्वारा उसकी कोई भी जो जीव की जेनेटिक स्ट्रक्चर जो चेंज होती है या उसकी हेरिडिटरी में कोई चेंज आता है, अनुवांशिकता में जो उपयोगी परिवर्तन आता है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंतर्गत आता है। इसी तरह से क्लोनिंग क्या है, क्लोनिंग भी मैं आपको पिछली प्रेजेंटेशन में बहुत अच्छे से बता चुका हूँ डिटेल में कि किसी भी जीन या जीव की उसी के जैसी प्रतियां उत्पन्न करना ही क्लोनिंग कहलाता है। मतलब सेम कार्बन कॉपी किसी जीन की या किसी जीव की कार्बन कॉपी जो बनाना है वो क्लोनिंग कहलाती है। और क्लोनिंग वेक्टर्स क्या है कि क्लोनिंग वेक्टर्स या क्लोनिंग वाहक जो है जो जीनों को वहन करके एक जीव से दूसरे जीव में स्थानांतरित करने वाले एजेंट क्लोनिंग वेक्टर्स कहलाते हैं। मतलब ये जो जीन्स है, ये जीन्स एक जीव से दूसरे जीव में हम आर्टिफिशियली हम कैसे इनको इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, वही क्लोनिंग एजेंट कहलाते हैं। जैसे कॉस्मिड्स हैं, प्लाज्मिड्स हैं, फेजमिड्स हैं, ये मैंने आपको पहले बताया था। ट्रांसपोजोन, रिट्रोपोजोन जो है वो क्लोनिंग वेक्टर्स कहलाते हैं सर। और प्लाज्मिड, प्लाज्मिड मैंने आपको बताया था कि बैक्टीरिया के सेल के अंदर जो मेन जो क्लोरो मेन जो क्रोमोसोम है उसके अलावा जो सर्कुलर क्रोमोसोम जो मिलता है वो डीएनए प्लाज्मिड कहलाता है। आ, मतलब बैक्टीरियल सेल के अंदर मुख्य गुणसूत्र के अलावा जो एक गुणसूत्र और जो पाया जाता है जो सर्कुलर होता है या डीएनए होता है उसी को प्लाज्मिड कहते हैं। और कॉस्मिड क्या है, ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड्स होते हैं। मतलब कॉस्मिड क्या है, प्लाज्मिड्स हैं जिनमें प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफेज जो है, जीवाणुभोजी बैक्टीरियोफेज वायरस का कॉस भाग सम्मिलित होता है, इसके अंदर कॉस हिस्सा इसके अंदर मौजूद होता है, इसी को कॉस्मिड कहा जाता है। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो एंजाइम्स हैं ये एक्चुअल में वो एंजाइम्स हैं जो कि इनको एक्चुअल में आणविक कैंचियां भी कह सकते हैं हम। आणविक कैंचियां का मतलब जो मॉलिक्यूलर लेवल पर हम जिसमें काट छांट करने के लिए अगर किसी कैंची का उपयोग होता है तो वो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम्स है। <coughs> ये डीएनए के एक विशेष स्थान पर हम इसकी सहायता से काट पीट कर सकते हैं। तो ये एक तरह से कैंचियां ही हैं जो मॉलिक्यूलर लेवल की कैंचियां हैं ये। और ये कैंचियां क्या काम करती हैं, डीएनए को काट काटने छांटने का काम करती हैं। अब जीनोम क्या है, संजीन या जीनोम। जीनोम है कि वैसे तो कहते हैं haploid set of chromosomes is known as genome, लेकिन किसी भी जीव की कोशिका में जो उपस्थित कुल जीनों की मात्रा, मतलब कोई किसी भी जीव में कुल जीन कितने हैं वही उसका जीनोम कहलाता है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर। इसी तरह से ट्रांसपोजोन्स, ये भी मैंने आपको पिछले प्रेजेंटेशन में बड़े अच्छे से समझाया हुआ है कि डीएनए का वो खंड जो एक ही गुणसूत्र में या एक गुणसूत्र से दूसरे गुणसूत्र में अपनी स्थिति को बदलने की क्षमता रखता है। मतलब डीएनए का कोई भी एक टुकड़ा या तो उसी गुणसूत्र में अपना स्थान बदल ले और या फिर अब उस गुणसूत्र से किसी दूसरे क्रोमोसोम के अंदर अपनी स्थिति को बदल ले, उसी को ट्रांसपोजन कहते हैं। जंपिंग जीन्स भी इनको कहा जाता है। बारबरा मैक्लिंटॉक थी, उन्होंने इसके बारे में बताया था सबसे पहले जंपिंग जीन्स के बारे में। और कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए या पूरक डीएनए, ये है एक्चुअल में देखिए आरएनए की रज्जुक पर जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज से डीएनए बनता है उसको हम देखो जनरली क्या होता है कि डीएनए से आरएनए ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा बनता है, वह डीएनए से ही आरएनए का निर्माण होता है। लेकिन यदि इस आरएनए से हम डीएनए बना लें तो उसके लिए जो एंजाइम होगा, क्योंकि ये रिवर्स है, अमूमन तो क्या डीएनए से आरएनए बनता है सेंट्रल डॉगमा के तहत, लेकिन यदि आरएनए से हम डीएनए बना लेते हैं, रिवर्स कर दें इसको ट्रांसक्रिप्शन को, उल्टा कर दें ट्रांसक्रिप्शन को, तो इस और इसके लिए एंजाइम भी जो जरूरत पड़ती है वो है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम। उसकी सहायता से हम इस आरएनए के ऊपर जो है कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए हम बना सकते हैं, सीडीएनए बना सकते हैं, तो वो, वो इसी वो कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए कहलाता है। अब सीडीएनए लाइब्रेरी क्या है? सीडीएनए जैसे क्लोनिंग के द्वारा बड़ी संख्या में जो सीडीएनए का निर्माण जो होता है, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बनता है, उसी को कॉपी डीएनए या सीडीएनए लाइब्रेरी कहते हैं। <coughs> जैसे जनरली क्या होता है, जैसे अभी कोरोना काल के अंदर भी अभी क्या हो रहा है, कोरोना के अंदर भी क्या होता है कि जैसे सैंपल लेते हैं, सैंपल लेने के बाद में फिर उसको आरटीपीसीआर करते हैं। आरटीपीसीआर से क्या होता है कि इसकी मल्टीप्लिकेशन होता है। पहले जो आपके जो डीएनए होगा, इस डीएनए से जो आरएनए बनेगा, इस आरएनए का रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके बहुत बड़ी संख्या के अंदर इसको बार बार जो है इसकी मल्टीप्लिकेशन करवाया जाता है, जिससे बहुत सारे सीडीएनए बन जाते हैं एक ही प्रकार के। तो ये बहुत सारे जो क्लोनिंग के द्वारा जो एक जैसे बहुत सी संख्या के अंदर जो डीएनए है, उन्हीं को डीएनए को हम सीडीएनए लाइब्रेरी कहते हैं। और जीनोमिक लाइब्रेरी क्या है कि किसी भी जीव के सभी जीन का प्लाज्मिड क्लोन्स के रूप में संग्रह ही जीनोमिक लाइब्रेरी कहलाता है। मतलब कोई भी कोई भी जो जीव है उसके सभी जितने भी जीन्स हैं उनका प्लाज्मिड क्लोन्स के रूप में अगर संग्रह कर ले हम, तो वो जीनोमिक लाइब्रेरी कहलाएगा। और डीएनए प्रोब क्या है? डीएनए प्रोब डीएनए के ऐसे छोटे छोटे टुकड़े हैं जो एक जैविक या अजैविक तंत्र में, मतलब बायोटिक या एबायोटिक सिस्टम में किसी जीन या एक लंबे डीएनए सीक्वेंस की उपस्थिति ज्ञात करने में सहायक होता है, डीएनए प्रोब्स कहलाते हैं। मतलब डीएनए के ऐसे छोटे छोटे टुकड़े जो किसी भी बायोटिक या एबायोटिक सिस्टम के अंदर एक जीन या किसी लंबे डीएनए सीक्वेंस की उपस्थिति ज्ञात करने में सहायक होते हैं, वो डीएनए प्रोब्स कहलाते हैं। तो ये टेक्निकल टर्म्स जो है वो आपको थोड़ा सा आगे बार बार ये चीज काम में आएगी, इसलिए इसको अच्छे से आप याद कर लें। और अगले प्रेजेंटेशन सेकंड पार्ट के अंदर हम इसके अंदर पूरी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में लेंगे। धन्यवाद।